आयशा खान जैसा हॉटनेस, ऐश्वर्या जैसी खूबसूरती डॉली चाय वाले ने बताई कैसी चाहिए उनको लड़की। जो खूबसूरती में दे बॉलीवुड की अभिनेत्री को टक्कर या घर परिवार का रखे ध्यान, ऐसी लड़की को पसंद करेंगे डॉली चाय वाले। सड़क के किनारे ठेले से किया सफ़र, अब बन गए बहुत बड़े स्टार। पहले होती थी सौ दो सौ की कमाई, अब हो रही छप्पर फाड़ धन की वर्षा, बदन पर करोड़ों का आभूषण। डॉली चाय वाले की पसंद जानकर उड़ जाएँगे आपके होश। दुनिया की सबसे महँगी कार प्राइवेट जेट में सफ़र, दुनिया के कोने कोने में अपना जलवा बिखेरने वाले डॉली चाय वाले ने बताई दिल की बात। बड़े बड़े बाल, पतली दुबली कद काठी, कभी गरीबी की वजह से मुँह नहीं लग रहा था कोई, आज बड़े बड़े वीआईपी पीछे पीछे चलते हैं। पतली दुबली कदकाठी, बड़ी बड़ी जुल्फे, चेहरे पर बड़ा सा चश्मा, सोने चांदी से भरा हुआ पूरा बदन, लहरा कर बलखा कर चलने वाले डॉली चाय वाले ने पूरी दुनिया में अपना डंका बजा दिया है। कल तक जो डॉली चाय वाले को मुँह नहीं लगा रहे थे, आज वो बड़े बड़े धन्ना सेठ, बड़े बड़े बिजनेसमैन, बड़े बड़े इन्फ्लुएंसर, हर कोई डॉली चाय वाले के आगे पीछे घूमता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन इतना सब हासिल करने के बाद डॉली चाय वाले का एक बयान सबका दिल जीत रहा है। आज की रिपोर्ट में हम आपको बताएँगे डॉली चाय वाले किस तरह की लड़की से शादी करेंगे। उससे पहले डॉली चाय वाले का यह बयान सुन लीजिए। एक इंटरव्यू में डॉली चाय वाले ने कहा कि कभी भी सफलता हासिल करने के बाद आपको अपनी औकात नहीं भूलनी चाहिए, नहीं तो कब गुमनाम हो जाएँगे पता तक नहीं चलेगा। इसलिए जमीन से जुड़ा हूं और जमीन से जुड़ा रहूँगा। सड़क पर अपने अनोखे अंदाज से चाय बेचने वाले डॉली चाय वाले इस वक्त दुनिया के कोने कोने में घूमते हुए दिखाई दे रहे हैं। कभी वो दुनिया की सबसे महँगी कार में सफर करते हैं, कभी प्राइवेट जेट में मौज मस्ती करते हुए आसमान का सफर करते हुए दिखाई देते हैं। जहां भी डॉली चाय वाला कदम रखता है वहां पर लोगों का जमावड़ा लग जाता है। हर कोई डॉली चाय वाले के साथ सेल्फी लेना चाहता है। जब दुनिया के सबसे बड़े बिजनेसमैन डॉली चाय वाले की दुकान पर पहुंचे, उसी दिन से डॉली चाय वाले की किस्मत बदल गई। बिल गेट्स कैसे डॉली चाय वाले की दुकान पर पहुंचे वो हम आपको अपनी रिपोर्ट में बताएंगे। उससे पहले जान लीजिए डॉली चाय वाले को अपनी शादी के लिए कैसी लड़की चाहिए। Social media influencer Dolly चाय वाले से जब सवाल पूछा गया कि आप शादी कब करेंगे और कैसी लड़की से करेंगे, तो उन्होंने मुस्कुराकर जवाब दिया, मैं शादी करूंगा लेकिन अपनी पसंद से नहीं, अपनी मां की पसंद से करूंगा। वो जैसी भी लड़की मेरे लिए पसंद करेगी मैं उसी से शादी कर लूंगा। जिस भी लड़की को मुझसे शादी करनी है वो मेरी माँ से जाकर मिले। डॉली चाय वाले अपनी बोली से भी सबका दिल जीत रहे हैं। इंटरव्यू में बातचीत के दौरान डॉली चाय वाले ने कहा कि आज जो कुछ भी हूँ भगवान की कृपा है और माँ का आशीर्वाद है और उससे ज़्यादा कुछ नहीं। मैंने चाय की टपरी का नाम यूं ही डॉली चाय वाला रख दिया था और वो लोगों को खूब पसंद आया। जब तक लोगों का आशीर्वाद मेरे ऊपर है तब तक मैं चलता रहूंगा और मेरी टपरी भी चलती रहेगी। साथ ही बिल गेट्स के आने पर भी डॉली चाय वाले ने साफ साफ बात की। उन्होंने कहा कि ईमेल के माध्यम से बिल गेट्स की टीम ने हमसे संपर्क किया और तब मैं बिल गेट्स के बारे में कुछ जानता भी नहीं था, लेकिन जब बिल गेट्स सर मिल गए तो मेरी किस्मत बदल गई। वो मेरे लिए गुड लक है। इंटरनेट की क्रांति के ऊपर डॉली चाय वाले अब एक बहुत बड़े लेवल के हो गए और इनको दुबई से लेकर अमेरिका जैसे देशों में बुलाया गया और पूरा सम्मान मिला। यही नहीं, डॉली चाय वाले अब इतने प्रसिद्ध हो गए कि हर कोई इनसे मिलना चाहता है। भले डॉली चाय वाले पढ़े लिखे ना हो, लेकिन उन्होंने अपनी अदाओं से सबका दिल जीता है। शायद यही वजह है कि लोग उन्हें फॉलो कर रहे हैं। लेकिन डॉली वाले का कहना है कि जिंदगी में दुनिया की दौलत हासिल करने के बाद आप जमीन से जुड़े रहिए, वरना सोशल मीडिया पर कितने स्टार हैं और कितने गायब हो गए ये आप लोग जानते हैं। डॉली चाय वाले को लेकर आपका क्या ख्याल है, कॉमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं।